हेलो बच्चों, क्या हाल है आप सबका। चलिए आज हम लोग को Determinants पढ़ना है। Determinants में जो पहला topic हमारा है इवैल्यूएशन, और दूसरा topic जो आज हम लोग को पढ़ेंगे Minors and Co-Factors of Determinant। आज हम लोग को दो topic पढ़ना है, evaluation and Minors and Co-Factors of Determinant। अब आप लोग को याद भी होगा Determinant का डेफिनेशन पिछले बार मैंने बताया था, और इसमें एक चीज़ और मैंने आपको बताया था, आपको याद हो तो क्या मैंने बताया था आपको, it is a square matrix. कौन सा मैट्रिक्स होता है? Square matrix. यानी कि जो Determinant होगा मेरा या तो टू बाई टू होगा या तो थ्री बाई थ्री होगा। टू बाई टू के लिए आपको हमने एक्सप्रेशन बता दिया था, एक्सपेंशन कैसे होता है। हम लोग को आज थ्री बाई थ्री के लिए समझना है। चलिए आज देखते हैं थ्री बाई थ्री का एक्सपेंशन। देखिए सबसे पहले ए लिखेंगे, ए का हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन छिपा लीजिए। ये देखिए ये दोनों छुप गए, जो रिमेनिंग बचता है उसको लिख दीजिए। रिमेनिंग बचा क्या, ई एफ एच आई। फिर बीच में माइनस लगाइए, पहला प्लस दूसरा माइनस, फिर उसका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन छिपा दीजिए, देखिए छिप गया। जो रिमेनिंग बच रहा है उसको लिख दीजिए डी एफ जी आई, फिर प्लस सी, फिर उसका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन छिपा लीजिए, देखिए जो बचा उसको लिख दीजिए डी ई जी एच। एक्सपेंड करने अब आपको आएगा this minus this cross multiplication rule. इसको एक्सपेंड कर दीजिए, क्या हो जाएगा, A E I minus F H minus B D I minus F G plus C D H minus E G. देखिए ये एक्सपेंशन हो गया इसका फ्रॉम रो वन। ये एक्सपेंशन है कहाँ से, फ्रॉम रो वन। अब देखिए हमने रो वन के थ्रू इसको एक्सपेंड करना सीख लिया। अब Determinant की एक प्रॉपर्टी होती है, प्रॉपर्टी किसकी है, Determinant की। Determinant की प्रॉपर्टी है, वो कहता है ये जो हम लोग एक्सपेंशन करते हैं फ्रॉम एनी रो और any column is always same.
हमेशा क्या आता है, सेम आता है। किसी भी रो किसी भी कॉलम के थ्रू इसको एक्सपेंड करें तो आंसर क्या आएगा, इसका सेम। जैसे रो वन के थ्रू एक्सपेंड किया मैंने, किसी ने आपसे के दोस्त ने कहा कि आप इसको कॉलम टू के थ्रू एक्सपेंड करो, तो एक चीज आप ध्यान रखिएगा, जब भी हमको एक्सपेंशन करना होता है तो हम लोग को Determinants में पता होना चाहिए इसमें ऑल्टरनेट प्लस माइनस आता है, यानी कि पहला प्लस होगा तो फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस। ये ऑल्टरनेट क्या आते हैं इसमें, प्लस एंड माइनस आते हैं। तो कॉलम नंबर टू को थोड़ा ध्यान देखिए, तो कॉलम नंबर टू ये है मेरा। कॉलम नंबर टू में देखिए बच्चा पार्टी, पहला एलिमेंट के पहले क्या लगेगा मेरा, माइनस। देखिए पहले क्या लगाऊंगा मैं, माइनस, फिर उसका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन छूट गया, क्या बचा मेरे पास, डी एफ जी आई, फिर ई के साथ क्या आएगा, प्लस, तो प्लस ई, इसका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन छूटा तो क्या बचा देखिए, ए सी जी आई, फिर माइनस एच, फिर उसका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन छूटा, हॉरिजॉन्टल लाइन वर्टिकल लाइन, क्या बचेगा, A C D F. Cross multiplication आपको करने आएगा, B D I minus F G plus C A I minus C G minus H A F minus C D. ये इसका एक्सपेंशन हो गया। ये प्लस माइनस क्यों आता है, इसका भी जब हम लोग Minors एंड Cofactors पढ़ेंगे तो आपको रीजन क्लियर हो जाएगा क्यों प्लस माइनस आता है। फिलहाल के लिए अभी एक्सपेंशन के लिए आप लोग दिमाग में बैठाइए कि ऑल्टरनेट प्लस और माइनस आते हैं, ठीक है। तो ये जो क्वांटिटी है और ये जो क्वांटिटी है, जब आप ब्रैकेट ऑफ करेंगे तो सबकी वैल्यू सेम आएगी, दोनों के दोनों क्या है, सेम है, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आंसर हमेशा सेम आता है, किसी भी रो किसी भी कॉलम के थ्रू एक्सपेंड करें, Determinants की प्रॉपर्टी कि हमेशा आंसर क्या आता है, सेम आता है। बस आपको ध्यान रखना कि प्लस माइनस कैसे होता है। रो नंबर वन के थ्रू किया तो देखिए पहला प्लस लिखा, फिर माइनस, फिर प्लस, दिख रहा होगा आपको ध्यान से। जब रो नंबर टू पे हम आए तो यहाँ पे हमने क्या किया, पहला माइनस फिर प्लस फिर माइनस। ये चीज़ अपने दिमाग में बैठा रहिएगा कि प्लस और माइनस कैसे आता है, अदरवाइज कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी। किसी भी रो किसी भी कॉलम थ्रू एक्सपेंड करिए, आंसर हमेशा सेम आता है। अब आइए अब देखते हैं Minors एंड कोफैक्टर क्या होते हैं। अब देखिए अगर हमसे टू बाई टू मैट्रिक्स है, टू बाई टू मैट्रिक्स में अगर हमको निकालना होगा Minors, तो जितने एलिमेंट्स होते हैं उतने नंबर ऑफ Minors निकल कर आते हैं। यह बात अपने दिमाग बैठा रहिएगा, जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स किसी भी Determinants में एग्जिस्ट करते हैं उतने नंबर ऑफ Minors एग्जिस्ट करते हैं, उतने ही नंबर ऑफ Cofactors भी एग्जिस्ट करते हैं। तो इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट अगर आपसे किसी ने पूछा तो आप बता देंगे फटाक से कितना एलिमेंट है इसमें, चार एलिमेंट है। तो जब चार एलिमेंट है तो इसमें कितने नंबर ऑफ Minors निकलेंगे, चार निकलेंगे। पहले हम लोग Minors सीखेंगे फिर कोफैक्टर सीखेंगे, पहले Minors सीख लेते हैं। देखिए तो Minors के बारे में आपको पता चल गया चार Minors निकलेंगे। तो Minors को रिप्रेजेंट करते हैं, Minors are represented by capital I capital M और बेस पे I and J. I and J वही जो हम लोग मैट्रिक्स में पढ़े थे, क्या बताएगा? नंबर ऑफ रो, ये बताएगा क्या? नंबर ऑफ कॉलम्स, ठीक है, कॉलम्स नहीं column, number of row and number of column, ठीक है। अब देखिए अगर हमको निकालना होगा एम टू वन, तो row number two column number one, row number two ये हो गया, कॉलम नंबर वन ये हो गया, यानी कि सी का Minors पूछना चाह रहा है। तो जिसका Minors पूछना चाहता है उसका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन आप छिपा दीजिए, तो आंसर विल बी बी। देखिए ध्यान से समझिएगा, answer will be B. Same इसी तरह अगर हमसे किसी ने कहा एम वन वन बताइए, तो row number one column number one A है, उसका वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन छिपाइए, जो रिमेनिंग बचता वही मेरा आंसर हो जाता है। इसी तरह अगर हमसे पूछा किसी ने एम वन टू बताइए, तो छिपा लीजिए, बचा क्या सी। एम टू टू पूछा तो कितना हो गया, ए हो गया। देखिए ये हमारा आ गया Minors, ये हमारा Minors हो गया। अब अगर Minors समझ गए हो तो कोफैक्टर अब ध्यान से देखिए, Cofactors आर रिप्रेजेंटेड बाय दो ऑप्शन है, या तो कैपिटल ए आई जे या तो सी आई जे, जो आपको पसंद है उससे आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है, दोनों के दोनों सेम ही चीज़ है। या तो कैपिटल ए से रिप्रेजेंट करिए या तो कैपिटल सी से रिप्रेजेंट करिए। बेस पे आई जे का मतलब वही number of row and number of column. एक रिलेशन दिया गया है, relation between minor and cofactor, एक रिलेशन दिया गया है, वो क्या है ध्यान से देखिए। जो ए आई जे होता है माइनस वन का power I plus J M I J होता है, ध्यान दीजिएगा, A I J equals to minus one का power I plus J M I J होता है। अब यहाँ थोड़ा ध्यान से देखिए, हमारे पास आई प्लस जे या तो इवन आ सकता है या तो आई प्लस जे मेरा क्या आ सकता है, ऑड नंबर आ सकता है। भाई दो नंबर का सम, दोनों के दोनों क्या इंटीजर्स हैं, दो इंटीजर्स या नेचुरल नंबर आप बोलिए ज़्यादा बेटर होगा। दो नेचुरल नंबर का सम या तो इवन आएगा या तो ऑड आएगा, तो या तो इवन आएगा या तो ऑड आएगा। अब अगर इवन आएगा तो आपको पता है माइनस वन का power even number is one, minus one का power odd number is minus one. तो बस ये रिलेशन फॉलो कर जाना है। तो यहाँ पर आ जाएगा A I J equals to M I J और यहाँ आ जाएगा A I J equals to minus M I J. अब बातें आपको क्लियर हो गई होगी, ध्यान से देखिए। यहाँ पर अगर दोनों का सम मेरा इवन आएगा तो ए आई जे और एम आई जे बराबर होंगे, अगर दोनों सम का सम ऑड आएगा तो A I J minus of M I J होगा। तो इस क्वेश्चन का अगर हमको आंसर निकालना हो तो ध्यान से देखिए, हमसे अगर ए टू वन निकालने को बोला तो टू प्लस वन कितना होता है, थ्री, ऑड आ गया यानी कि आंसर होगा माइनस बी। फिर किसी ने बोला कि ए टू टू बताइए हमको, तो ऐड कर लीजिए टू प्लस टू फोर, तो आंसर क्या होगा मेरा, पॉजिटिव यानी कि ए। इसी तरह किसी ने कहा कि एम वन वन बताइए, ऐड करके देखिए वन प्लस वन टू, यानी कि आंसर आएगा मेरा डी। अगर इसी तरह निकालना हो हमको क्या, ए वन टू, तो वन प्लस टू थ्री, ऑड आ गया तो आंसर क्या आएगा मेरा, माइनस सी। इसी की वजह से अल्टरनेट प्लस माइनस आता है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इस टू बाई टू मैट्रिक्स में अगर अल्टरनेट प्लस माइनस लिखे हम लोग को पहला प्लस होगा, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर माइनस, फिर प्लस। ये देखिए ऐसे आएगा अल्टरनेट प्लस माइनस। तो देखिए पहले वाले पे क्या आ रहा है, वन वन इवन, यहां पर क्या आ रहा है, वन टू ऑड, यहां पर क्या आ रहा है, टू वन ऑड, यहां क्या आ रहा है, टू टू इवन। देखिए जो इवन प्लेस पर है वो पॉजिटिव है, जो ऑड प्लेस पर है वो नेगेटिव है। ध्यान रखिएगा, रो और कॉलम का सम अगर इवन आएगा तो प्लस और ऑड आएगा तो माइनस होगा। ये टू बाई टू मैट्रिक्स के बारे में बात हो गई कि इसका Minors कैसे निकलेगा, Cofactors कैसे निकलेगा। अच्छा, ये रिलेशन जो ये टू बाई टू और थ्री बाई थ्री के लिए देख के नहीं बनाया गया है, ये सारे मैट्रिक्स के लिए वैलिड है, चाहे वो टू बाई टू हो चाहे वो थ्री बाई थ्री हो, ये रिलेशन सबके लिए वैलिड है कि जब ए आई जे और एम आई जे में रिलेशन पूछा जाएगा तो A I J will be M I J when I plus J is even, A I J is minus of A M I J when I plus J is odd. ठीक है, चलिए अब अगले पर आते हैं थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स के लिए। जब उसका Determinants निकलेगा तब क्या आएगा इसमें देखा जाए, फॉर थ्री बाई थ्री det. देखिए A B C D E F G H I, अभी मैंने आपको बताया जितने नंबर ऑफ एलिमेंट होते हैं उतने नंबर ऑफ Minors या Cofactors एग्जिस्ट करते हैं। इसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने मेरे पास है, नौ है, तो इसमें कितने Minors आएंगे मेरे पास, नौ आएंगे। तो अगर आपसे किसी ने रैंडमली पूछा कि एम टू थ्री बताइए, तो टू थ्री का मतलब row number two column number three, row number two मेरा ये है, कॉलम नंबर थ्री ये है, यानी कि एलिमेंट क्या है, एफ। एफ का वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन छोड़ दीजिए, जो बचेगा वो लिख दीजिए A B G H, expand करने आपको आता है A H minus B G. ठीक है, इसी तरह आपसे अगर पूछा कि एम थ्री वन बताइए, तो सबसे पहले एम थ्री वन के लिए थ्री वन पे कौन सा एलिमेंट है देखिए, row number three column number one, row number three column number one, यानी कि जी, जी का वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन छिपा लीजिए, तो क्या बचेगा, बी सी ई एफ। क्या आ गया answer, F B minus C E. ध्यान दीजिएगा, समझने कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए अब आपको। इसी तरह अगर हमसे पूछ दिया एम टू वन बताइए, टू वन पे कौन सा एलिमेंट है, row number two column number one, देखिए डी है, डी का वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन छिपाइए, क्या बचेगा बी सी एच आई, क्या आएगा answer B I minus C H. Similarly जब आपको ये समझ में आ गया है तो अब आप देखिए इन दोनों का सम हमको बस चेक करना कि इवन आ रहा है कि ऑड आ रहा है। तो अगर हमसे पूछा किसी ने ए टू थ्री बताइए तो टू प्लस थ्री क्या आता है ऑड, तो माइनस लग के A H minus B G. Three plus one कितना आता है फोर, इवन यानी कि ए थ्री वन क्या हो जाएगा एफ बी माइनस सी। लेकिन और फिर वैसे A two one, two plus one कितना आ रहा है थ्री, ऑड नंबर यानी कि minus B I minus C H. ये हो गया, ये आ गया आपका क्या कोफैक्टर। तो Minors और कोफैक्टर बस हमको बेस ऐड करके चेक कर लेना कि इवन है कि ऑड है। अगर ऑड आएगा तो माइनस टाइम होगा, इवन होगा तो सेम हो जाता है, ठीक है। अब इसी बेसिस पे देखिए ऑल्टरनेट जो प्लस माइनस मैंने बताया था आपको ध्यान दीजिए, पहले वाला क्या है वन वन तो क्या आएगा प्लस, दूसरे का कितना है प्लेस वैल्यू वन टू तो क्या आएगा माइनस, तीसरे का क्या है फिर से वन थ्री तो प्लस, फिर टू वन तो माइनस, टू टू तो प्लस, फिर टू थ्री तो माइनस, फिर थ्री वन तो क्या आएगा प्लस, फिर थ्री टू फिर माइनस, फिर थ्री थ्री प्लस। देखिए इसीलिए Determinants में कहा जाता है अल्टरनेट प्लस माइनस आते हैं, यानी कि ये जो प्लस माइनस लिखा गया है ये किसकी वैल्यूज है आर Cofactors, यानी कि जो प्लस माइनस अल्टरनेटिव आते हैं Cofactors आते हैं। अब इस चीज से आप दिमाग में बैठा सकते हैं कि अगर आपसे किसी ने पूछा जब हम लोग एक्सपेंड करते हैं थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स, तो जैसे हमने ए लिखा उसका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन छोड़कर लिखा ई एफ एच आई, फिर माइनस बी लिखा, फिर इसका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन छोड़ा डी एफ जी आई। किसी ने क्वेश्चन अराइज किया कि ये Minors है कि कोफैक्टर है, तो आप कहेंगे भाई यहाँ पे अल्टरनेट प्लस माइनस आ रहा है, इसका मतलब साइन यहाँ पर रोल प्ले कर रहा है। जब साइन रोल प्ले कर रहा है, क्या रोल प्ले कर रहा है sign, sign plays role, therefore it is cofactor. क्या यूज करते हैं Cofactors यूज करते हैं, ध्यान रखिएगा। तो आज का topic में हमारे पास Determinants में Minors एंड Cofactors ही थे, तो आज आप लोग को ये Minors और कोफैक्टर के बारे में डिटेल में बता दिया गया। बस आप लोग को जो चीज़ें ध्यान से बताई गई हैं, रिलेशन आपको याद रखना है, रिलेशन सिर्फ अपने दिमाग में याद रखिएगा, और एक्सपेंशन हमेशा कोफैक्टर यूज करते हैं, माइनस यूज नहीं करते, ये दिमाग में बैठा रहिएगा। बाकी अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आपको हम लोग बताया जाएगा, आपको प्रॉपर्टीज ऑफ Determinants बताई जाएगी। तो प्रॉपर्टीज ऑफ Determinants के लिए आप नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, प्रॉपर्टीज ऑफ Determinants इसके लिए आप नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, फिर आपको प्रॉपर्टीज के बाद फिर आगे चला जाएगा, जैसे जैसे एप्लीकेशन और जो भी चीज़ें इसमें बची हुई है धीरे धीरे देखा जाएगा। तब तक के लिए घर पर रहिए, सेफ रहिए और गवर्नमेंट के गाइडलाइन को फॉलो करते रहिए।